नमस्कार दोस्तों हमारी चैनल टूफेक्ट टीजिंग में आपका श्वाइबत है आज का हमारा विश्य है होमेपेथिक मेडशिन नेफ्थैलिन के सिंट्रम सबसे पहले हम आप से नोद करेंगे कि क्रीप आप हमें चैनल के लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करें बेल बटन दवाना नहीं भोलें जिससे की हमारा अगला वीडियो आपको दिर्वाजप से मिल गार है होमेपेथिक मेडशिन नेफ्थैलिन के सिंट्रम नेफ्थैलि मियावस्दी बहुत लावकाड़ी साबित होती है बीवी द्रोगों के लक्षनों का धार पर न्याप्तरी नौस्दी सिवहने वाले लाव सीर से समधित लक्षन लोगी हर समय ऐसा लेटा रगता है जैसे वह नसे में हर समय लोगी को बेचैनी सा राना चीरे का विर्कुल प खांसी से समधे लक्षन लोगी को बहुत तीज खांसी हर से कारण रात में नीध भी नहीं आपाती है और नीध आते है लोगी को बहुत तीज खांसी अंप रात आखों में जलन होने के करण सील का गर्म होना चाती और अमाशे में दर्द का होना मुड़े लोगों को होने वाली दन्मा काली खासी आवाज की नली और सास लेने की नली में बहुत तीज जलन होना सास की नली में सूजन आना सास की नली में सूजन होना आधी लक्षन का धार पर रोगी को नेख्थारी नौस दी बहुत लापकाड़ी होता है मुत्र पेशाव से सबन्त लक्षन रोगी को बार-बार पेशाव आता रहता है पेशाव का रंग बिल्कुल काला होना पेशाव का ज्छा और बंदू के साथ आना लिंग के नीचे के हिस्से में कटने फटने जैसा दर्द होना मुत्राशे और मुत्र द्वार में दर्द वने के साथ लाल वजाना लिंग आगे की भाग का फूल दाना आद यासे लक्षनों में रोकर को न्याथरी नोस्ति देनक अफी लापकाडी माना गया है आखो सी समत्र लक्षन दृष्टी पटल के उपर दाने सी जलंची होना द्रिष्टी पटल के उपर धबम में जमाव होना आखो के लोश्ति कम मुलाना मुतियाविंद, रोमक पिंट, मेरी शाव होना, कणिनिका की आपारदर्शिता जैसे आँख के रोगों के लक्षनों में नेफिल नौस्दी के परियोग है, काफी लावकारी होता है, बुखार से समधिल लक्षन, बुखार का किसी भी समय आ जाना, बुखार आने के साथ सीड में दर्द होना, और कुछ अच्छा नहीं लगना, टाइफएक बुखार के तेज होना, तद आधिल लक्षनों में नेफिल नौस्दी के परियोग करना काफी लावकारी माना गया है, बृदी, रात को या पिसाःब करने से स्मय रोग बढ़ता है, खुली हवा में, तन अपने डेलियाग करने से, रोग कम हो जाता है, मात्रा, रोगी की लक्षने के जानकर नात्री नौस्दी की थ्रियक सक्ति देना काफी लापकाड़ी होता है। हम अपने अगले वीडियो में इश्रिमार्तिकुण मिश्यप पर बत्वू जनकाड़ीों के साथ आपके साहने प्रसूत होंगें। धन्यवात। झाल